आप सभी का स्वागत है। गन्ने की नर्सरी, चूँकि इस समय गर्मी बहुत पड़ रही है और टेम्परेचर लगभग 40 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास है, नर्सरी को कैसे आप बचाएँ इसका विशेष तौर से ध्यान देना है ताकि आप गन्ने को अप्रैल के महीने में अच्छी तरीके से लगा पाएँ। अगर सूखी हुई पौध लगाएँगे तो उससे गन्ना बेहतर नहीं होगा, टिलरिंग नहीं हो पाएगी। जब भी पौध लगाएँ, अगर ट्रे में आपने लगा रखी है, ट्रे में आपने ध्यान से देखा होगा नीचे छेद होते हैं, होल्स होते हैं, जिनसे कैपिलरी एक्शन से जो नर्सरी है, जो उसकी जड़ें हैं, उनको पानी मिल सकता है। बशर्ते कि जहाँ पर आप लगाएँ तो एक बेड बनाकर लगाएँ, उसके चारों तरफ मिट्टी चढ़ा दें, ताकि जब पानी आप इसमें जो बेड बनी हुई है जिसमें आपने ट्रे रख रखी है यहाँ पर लगाएँगे तो कैपिलरी एक्शन से जो पानी है, नमी है, वो पौधे को मिलती रहेगी। और साथ ही में एक जो माइक्रो क्लाइमेट होगी उस बेड की, वो थोड़ा सा ठंडी रहेगी, उसमें नमी बनी रहेगी और साथ ही में ह्यूमिडिटी भी अच्छी रहेगी, जिसके कारण पौधों में जो स्क्रैच पड़ते हैं, यानी सनबर्न हो जाता है, वह नहीं होगा। और जो पौधे हमारे आपने लगा रखे हैं, चूँकि काफ़ी टेंडर होते हैं, काफ़ी सॉफ्ट पौधे होते हैं, ये ख़राब नहीं होंगे। इसका विशेष तौर से भी ध्यान रखना है। और कम से कम तीन बार पानी का ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रे नर्सरी पर इस समय करें, जिससे कि जड़ों का विकास बेहतर हो और जो गन्ने की नर्सरी की पत्तियाँ हैं वह अच्छी हो पाएँ। एक विशेष बात ये ध्यान रखें कि इस समय चूँकि जो कीड़े मकोड़े हैं उनकी भी एक्टिविटी फास्ट होती है, तो एक मिलीलीटर इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे एक लीटर पानी में मिला करके और नर्सरी की पौधों के ऊपर कर दें, और जो बेड आपने बना रखी वहाँ भी कर दें, ताकि कीड़े मकोड़े जड़ों को ना काट सकें। इससे आपकी नर्सरी बेहतर हो जाएगी। दो तीन तरीके से किसान भाई नर्सरी बनाते हैं। एक तो पोल्ट्री में रख के रख कर बनाते हैं, दूसरा जो बड सेपलिंग्स होते हैं उसमें बनाते हैं। ऐसे अगर स्प्रिंकलर्स आप लगा दें, ये स्प्रिंकलर्स काफ़ी सस्ते होते हैं, इनको अगर लगा दें तो जो इन्वायरमेंट है वो काफ़ी ठंडा होगा, यानी जो क्लाइमेट है उस जगह की काफ़ी ठंडी हो जाएगी और पौधे बढ़ने के लिए ज़्यादा अच्छा वातावरण पा करके अच्छी तरीके से बढ़ेंगे। इसको आप लगा सकते हैं अगर आप मैनुअल जो स्प्रेयर हैं उनसे स्प्रे नहीं करना चाहते हैं तो ये बेहतर विकल्प है आपके लिए। पौधे जितने स्वस्थ होंगे उतना बेहतर खेत में वो चलेंगे। इस समय पौधों की जो आपस में दूरी है एक फीट से ज़्यादा ना रखें जब खेत में लगाएं, और लगाते समय ध्यान रखें अगर शाम के वक्त लगाएं ज़्यादा बेहतर है। ऊपर की थोड़ी पत्तियां काट दें।
पानी बहुत तेज़ी से नाली में न लगाएँ जिसमें आपने पौध लगा रखी। पौध लगा करके उसको दबा अवश्य दें ताकि पौधे हमारे टेढ़े न होने पाएँ। किसान भाइयों, जब हम पौधे लगाते हैं तो ये पौधे जब तक जड़ इसमें नहीं नहीं निकलती तब तक के फुटाव भी नहीं होता है। तो ये ज़रूरी है कि आपकी बेड बहुत अच्छी बनी हो, तब ये पौधे आप लगाएँ, एक साइड में लगाएँ और ये बिल्कुल ध्यान रखें कि समान आकार के होल बनाएँ जिसमें पौधा आपको लगानी है। साथ साथ में पौधों को दबा दें और जो फर्टिलाइजेशन है, एक एकड़ में तीन बैग सिंगल सुपर फास्फेट, एक बैग म्यूरेट ऑफ पोटास और एक बैग यूरिया माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का प्रयोग करें और एक जो आपकी रिज बनी होती है और ट्रेंच बनी होती है, ट्रेंच में करके और मिट्टी से इसको ढक दें। चूँकि जो जड़ें विकसित होंगी इन पौधों की, नए नए जो टेंटर्स टेंडर पौधे हैं, तो ये जड़ें इन पोषक तत्वों को ले पाएँगे। खासतौर से जो फास्फेटिक फर्टिलाइजर्स हैं, पोटेशिक फर्टिलाइजर्स हैं, यानी फास्फोरस से पोटास है, काफ़ी दिनों तक खेत में रहती है और पौधे इसको बहुत आसानी से ले सकते हैं। इसलिए ये आवश्यक है कि पूरे जो हमारी ट्रेंच की ट्रेंच है उसके अंदर फर्टिलाइज़र पूरा का पूरा डालें। अगर बेड मेथड से आपने पौधे तैयार कर रखी, इसमें ज़्यादा एक तरीके से दिक्कत नहीं होती है, लेकिन अगर ध्यान आप देंगे तो ये आपको करना पड़ेगा कि दोनों तरफ नाली बनी हो, कैविटी बनी हो, जिसमें आप पानी भर दें। पानी भरने से एक दिक्कत आपको आती है कि बीच में अगर ऊँचा स्थान है तो उसमें कीड़े आ जाते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।